स्टूडेंट्स मैं एपीजे स्कूल चर्खी दादरी से आपका टीचर सत्वीर सिंग बोल रहा हूँ आज हम बैलून्स बनाएंगे बहुत सिंपल है सबसे पहले हम पैंसिल से ट्रॉ करेंगे जो मैंने ओलरी लाइट ट्रॉ कर रखा है अब इसके उपर हमने आउटलाइन करना है ब्लैक स्केच से आपको ओवल शेप बनानी है जैसे मैं बना रहा हूँ बहुत सिंपल बहुत अराम से ये हमारा बैलून्स बन गया अब हमें ग्रूप ओफ बैलून्स बनाना है ये देखिए बहुत सारे हम बैलून्स बना लेंगे बहुत सिंपल है आपने ओवल बनाना है और वो बैलून्स अपने आप बन जाएगा ये बहुत सिंपल है ये हमारे बैलून्स बन गये है अब बैलून्स उड़ेंग उड़ जाएंगे ना इसलिए हमें इनको थ्रेड भी लगाना है ये हमने इनको थ्रेड से बान दिया बहुत सिंपल है आप चाहें तो को ऐसे भी बैलून्स बन गये है अब आप चाहें तो बैलून्स के अंदर कोई भी लिजाइन बना सकते है आप चाहें तो प्लेन बना सकते हैं चिक हैं अभी मैं एक के अंदर छोटा सा डिजाइन आपको बना के दिखा रहा हूँ बाकियों में आपने बनाना है नहीं बनाना है कोई बात नहीं अभी हमने एक बैलून में डिजाइन बनाया, बाकि हमने प्लेन रखे हैं, आप चाहें तो सब में डिजाइन बना सकते हैं, आप हम इन में कलर करेंगी, मैं पहले बैलून में अपना ब्लू कलर स्टार्ट करता हूँ, आज मैंने पैंसिल कलर लिये हैं, और मैंने आपको बता था सबसे पहले आउटलाइन फास्ट नहीं करना है यह हमने आउटलाइन कर लिए यह इधर भी हम आउटलाइन कर लेते हैं पहले यह हमारा फास्ट बैलून है जिसमें हम कलर कर रहे हैं आउटलाइन किये आउटलाइन करेंगे फास्ट नहीं करेंगे बहुत असान है ना यह हमने इसमें कलर किया है अब हम डिजाइन में भी कलर कर रहे हैं वही आपको बहुत ध्यान रखना है कलर बहार नहीं निकलना चाहिए इसलिए हम आउटलाइन कर रहे हैं यह हमारा फर्स्ट बैलून बनने वाला है बिल्कुल असान है आउटलाइन जरूरी है उससे हमारा गलर बहार नहीं निकलता है और स्लो करना है यह हमारा एक बैलून बन गया बाकी बैलून में मैं फ्लैट कलर करूँगा लेकिन आप चाहें तो डिजाइन बना सकते हैं एक चीज़ का ध्यान रखना है जैसे इसके साथ वाले में हमें ब्लू कलर करेंगे तो वो दिखाई नहीं देगा इसलिए हम सब में अलग-अलग कलर करने की कोशिश करेंगे अभी हम दूसरे में यह कलर कर रहे हैं पहले आउटलाइन धीरे-धीरे धीरे-धीरे करना है फास्ट नहीं चलना है फास्ट चलेंगे तो हमारा बहार निकल जाएगा इसके अंदर भी रैट आप हम अपने बैलू में कलर करेंगे बहुत असान है आप चाहें तो कोई दूसरे कलर भी कर सकते हैं पैंसिल कलर नहीं है कोई बात नहीं आप चाहें तो वैक्स कलर कर सकते हैं ओयल पिश्टल कलर कर सकते हैं पैंसिल कलर तो हैं ही करी रहे हैं हम, आप जाहें तो स्केच पैन भी कर सकते हैं ये हमारे टू बैलून्स तो बन गए हैं, अभी हम मैक्स में कलर करते हैं ये हमारे बैलू बनने वाला है ये बैलून और बन गया है आप हम एक में कॉर में किसी में कलर करते हैं ये वाला इसमें कलर में प्रूम्यूंत है ये करें गया अब हमें डिफ्रेंट डिफ्रेंट कलर करेंगे फिर यह हमारा colorful लगेगा अच्छा सा और सब में अगर same color कर देंगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना colorful नहीं लगेगा उतना इसलिए आपको अलग-अलग color करने हैं very good आप हाँ एक color और लेते हैं यह हमने red color ले लिए इधर से फिर से एक उदर हमें red बनाया था एक हमने यह वाला भी red बना दिया यह हमने outline की आप हम धीरे-धीरे color करेंगे बाहर नहीं निकालना है सिर्फ एक ही चीज़ का ध्यान रखना है वह भी बाहर नहीं निकालना है कोई खास बात है यह नहीं बाहर निकालने से तो बंदा हो जाता है यह हमारा हो गया आप एक के अंदर हम येलो कर देते हैं हमने येलो यूस नहीं किया है पहले outline हम बार बार बता रहे हैं पहले outline जरूरूरी है वरना हमारा कलर बाहर निकल जाता है और ये हमारा बन गया बैलोन्स बन गया आप हां इधर भी तो कलर करना है थोड़ा सा ये हमने पिंकी ले लिया पिंक कलर जेलो जी हमारा बन गया group of balance बहुत सुंदर बनेगा आप बनाएंगे आपको तो मेरे से भी अच्छा आता ही है मेरे को पता है अब हम इनको उड़ाएंगे कैसे अगर हम यहां पे clouds बना देंगे तो यह लगेगा कि जैसे बादलो में जा चुका है हां यह हमने clouds बना दिये clouds जरूरी नहीं है आप चाहें तो कुछ और भी बना सकते हैं आपको जो मन करें आप बना सकते हैं यह आप clouds देख लिजिए हाई जी अब हम clouds में clouds में तो सोचने की जरूरती नहीं है हमें blue color ही करना है यह हमने sky blue color लिया है clouds के लिए वही हमने पहले outline पूरे की outline करेंगे वरना बाहर निकल जाएगा यह हमने outline की इसकी भी हम पहले outline कर लेते हैं आप चाहें तो screen short ले लिजिए ताकि आप बात में help लेसके स्क्रीन शोट पहले ले लो अभी ले सकते हैं क्योंकि अब तो drawing पूरी होने ही वाली है और यह देखो हमारा balance बन गए है सारे सुन्दर सुन्दर बनेंगे आप और भी ज्यादा सुन्दर बनाएंगे ठीक है students आप चाहें तो screen short ले लिजिए बाद में आप अराम से देखके फिर बना लेना ओके बन गया very good thank you कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल